हेलो स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स पॉलिटी की लास्ट जो हमारी क्लास थी उसके अंदर हमने 1773 का जो रेगुलेटिंग एक्ट है उसके बारे में डिस्कस किया था पॉलिटी की उस क्लास के अंदर। आज हम डिस्कस करेंगे कि जो 1773 का जो कानून है, जो 1773 का जो कानून है, उस कानून के बाद में 1784 के समय एक बड़ा जो एक्ट है वो पास किया गया था 1784 के समय, जिसे कि हम पिट्स इंडिया एक्ट के रूप से जानते हैं कि बेसिकली जो पिट्स ही वो पर्सन है जिनके द्वारा इस कानून को प्रपोज किया गया था ब्रिटिश पार्लियामेंट के अंदर में। तो आज हम डिस्कस करेंगे पिट्स इंडिया एक्ट के बारे में। स्टूडेंट्स, यहाँ पे आपको ये पता होना चाहिए कि जो 1773 का पहला जो कानून बना था, क्योंकि 1773 का पहला ऐसा कानून बना जिसके थ्रू जो इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी है उसको कंट्रोल किया गया ब्रिटिश पार्लियामेंट के द्वारा। पहली बार उसको कंट्रोल किया गया था क्योंकि कंटिन्यू वहाँ पे एक आवाज़ उठ रही थी ब्रिटेन के अंदर में कि कंपनी को रेगुलेट किया जाए, क्योंकि कंपनी कंटिन्यूस जो है कंपनी कंपनी का जो बैलेंस शीट है उस पर वहाँ पे लॉस हो रहा था और कंपनी के जो जो यहाँ पे काम करने वाले जो ऑफिसर्स हैं, जो कर्मचारी हैं, उनको डे बाय डे प्रॉफिट है वो देखने के लिए मिला। तो company making the loss, company was making the loss and the companies जो जो ऑफिसर्स हैं वो कंटिन्यूस प्रॉफिट बना रहे थे, जिसमें रॉबर्ट क्लाइव हैं, काफ़ी ऐसे लोग हैं। तो इसी वजह से 1773 के समय वो कानून लाया गया, पहला रेगुलेटिंग एक्ट, जिसके थ्रू जो कंपनी के ऑफिसर्स जो अपना यहाँ पे पर्सनल ट्रेड किया करते थे, जो अपना पर्सनल ट्रेड किया करते थे अदर देन द कंपनी, उसको भी अबोलिश किया गया। यहाँ पे जो लोकल ऑफिसर्स को यहाँ पे जो प्रेजेंट एंड गिफ्ट लेने की जो आदत थी उसको भी रोका गया कि आप प्रेजेंट एंड गिफ्ट है जो आप यहाँ पे नहीं सिक्योर करोगे किसी भी राजा से, किसी भी यहाँ पे ज़मींदार से। तो इस तरीके से कंपनी के ऑफिसर्स को कंट्रोल किया गया। बट 1773 के एक्ट की जो भी खामियां थी, 1773 के एक्ट के अंदर भी काफ़ी सारी खामियां हैं। जैसे कि आप देखिए जो रेगुलेटिंग एक्ट है 1773 का जो रेगुलेटिंग एक्ट है उसके थ्रू कोशिश किया गया कि जो गवर्नर जनरल है, जो गवर्नर जनरल पहली बार बनाया गया था बंगाल का गवर्नर जनरल, और जो हमारे बॉम्बे और जो मद्रास है उसके गवर्नर जनरल्स को इनके सबॉर्डिनेट बना दिया गया, means the governor general of Bengal is the higher higher authority बना दी गई। तो यहाँ पे गवर्नर जनरल को भी कंट्रोल करने के लिए एक काउंसिल है वो बनाई गई थी, एक काउंसिल है वो बनाई गई। तो इस तरीके के कुछ कानून थे जिससे गवर्नर जनरल भी यहाँ पे वीटो पावर नहीं थी। तो उन सब रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773 की जितनी भी कमियाँ थी, 1773 के एक्ट की जितनी भी कमियाँ थी, तो उन कमियों को रोकने के लिए एक 1781 के समय एक एक्ट आया था जिसके अंदर उन कुछ कमियों को वहाँ पे दूर किया गया।
बाकी यहाँ पे जो मेजर रिफॉर्म है वो 1784 के इट्स पिट्स इंडिया एक्ट के थ्रू लिया गया, जिसको एक्ट ऑफ सेटलमेंट के रूप से भी जाना जाता है। इसके थ्रू यहाँ पे जितने भी डिफरेंस थे उनको सेटल किया गया, इसकी वजह से इसको एक्ट ऑफ सेटलमेंट के रूप से भी हम जानते हैं, एक्ट ऑफ सेटलमेंट एक्ट के रूप से भी इसको जाना जाता है पिट्स इंडिया एक्ट को। अब यहाँ पे हम बात करेंगे कि पिट्स इंडिया एक्ट के अंदर ऐसा क्या-क्या जो मेंशन किया गया उसके बारे में, कि पिट्स इंडिया एक्ट के अंदर ऐसी कौन-कौन से ऐसे इम्पोर्टेंट प्रोविजंस हैं जिनको वहाँ पे मेंशन किया गया था, उसके बारे में आज हम अब डिस्कस करेंगे। तो स्टूडेंट्स, अगर हम पिट्स एक्ट के बारे में बात करें तो 1784 के समय ये एक्ट आता है। 1784 के इस एक्ट के थ्रू यहाँ पे तीन इम्पोर्टेंट जो यहाँ पे अधिनियम जो है, जो एक्ट है पिट्स इंडिया एक्ट, तो इसकी तीन विशेष विशेषताएं हैं जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए। ये पिट्स इंडिया एक्ट की तीन विशेषताएं हैं। तो हम बात करने वाले हैं 1784 के जो पिट्स का अधिनियम है, जो पिट्स अधिनियम है उसके बारे में। पिट्स अधिनियम के बारे में हम बात करेंगे तो पिट्स अधिनियम की जो तीन विशेषताएं हैं ये आपको पता होनी चाहिए। पहली विशेषता यहाँ पे ये है, कंपनी के जो पॉलिटिकल वर्क हैं, जैसे कंपनी के जो भी राजनीतिक काम थे और जो कॉमर्शियल काम थे, जिन्हों को उन दोनों को ही यहाँ पे अलग-अलग किया गया, दोनों को पृथक किया गया। तो आप देखिए कि कंपनी के जो पॉलिटिकल वर्क हैं, जो राजनीतिक काम हैं, जो पॉलिटिकल वर्क हैं, और इसके अलावा जो कंपनी का कॉमर्शियल वर्क है, क्योंकि end of the day company तो एक कॉमर्शियल कंपनी ही थी। आप देखिए कि कंपनी यहाँ पे क्यों सेंड की गई थी, क्योंकि सेवन फोर्टीन नाइन्टी एट के समय, फोर्टीन नाइन्टी एट के समय वास्को डिगामा आते हैं यहाँ से, पुर्तगाल से, और वास्को डिगामा जब वापस रिटर्न में गए तो वो जितनी प्रॉफिट यहाँ पे बना के गए, जितना यहाँ पे पैसा लेके गए, जितना यहाँ से उनके द्वारा जो भी मसाले लेके गए, उसका यूज़ देखते हुए, उसका बेनिफिट देखते हुए अलग-अलग एरियाज से यहाँ पे जो लोग हैं अलग-अलग कंट्रीज़ के द्वारा अपनी अपनी जो कंपनियाँ हैं वो सेंड की गई, जिसके अंदर फ्रेंच भी हैं, डच भी हैं और इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो 1600 के आसपास इंडिया में आते हैं और यहाँ पे रूल बनाना स्टार्ट करते हैं। तो आप देखिए कि जो कंपनी का जो कॉमर्शियल काम था और जो पॉलिटिकल काम था, पॉलिटिकल काम क्या था, आप देखिए कि पॉलिटिकल काम की अगर हम बात करें, आप देखिए कि 1757 के समय कंपनी के द्वारा एक बैटल लड़ी जाती है, वो बैटल होती है बैटल ऑफ प्लासी।
और प्लासी का वो जो युद्ध है जिसने यहाँ पे डिसाइड किया कि कंपनी ने बंगाल के ऊपर टेक ओवर कर लिया अपना। उसके बाद में 1765 के समय बैटल ऑफ बक्सर लड़ी जाती है। बक्सर के अंदर जो अवध है, बंगाल है, उड़ीसा है, वहाँ के जो दीवानी राइट्स हैं वो इनको मिल जाते हैं। उसके बाद में देखिए कि आप धीरे धीरे सिक्सटी फाइव के बाद से ये धीरे धीरे जो मैसूर स्टेट है उसके अंदर फर्स्ट बैटल लड़ेंगे। मैसूर के अंदर इनके द्वारा चार लड़ाइयाँ हैं वो लड़ी गई हैं मैसूर जो स्टेट है उसके लिए, जिसके अंदर पहले हैदर अली हुआ करते थे, बाद में उनके बेटे जो टीपू सुल्तान हैं वो सेकंड बैटल ऑफ जो मैसूर है उसके अंदर पावर के अंदर आते हैं, क्योंकि हैदर अली की डेथ होती है। फिर उनके साथ में जो ट्रीटी ऑफ श्रीरंगपट्टनम है वो साइन की जाती है। और लास्ट जो फोर्थ बैटल है एंग्लो मैसूर फोर्थ जो लड़ाई है उसके अंदर उनका 1799 के समय उनकी डेथ होती है। तो ये कुछ पॉलिटिकल वर्क हैं। ऐसे ही इस समय जो 1775 का जो समय है, 1775 से लेकर 1782 तक यहाँ पे जो कंपनी है वो लड़ाई लड़ रही थी मराठाज के साथ में भी। मराठाज के साथ में भी इनकी लड़ाई चलती है, जिसमें ट्रीटी ऑफ सलबाई, जो सलबाई की संधि है वो यहाँ पे साइन की जाती है। पहली जो लड़ाई है फर्स्ट एंग्लो मराठा वॉर के समय। और आप देखें कि इस तरीके से जो अलग अलग पावर्स है उनको कैप्चर किया जाता है। तो ये तो कम्प्लीटली जो कंपनी का जो पॉलिटिकल वर्क है। अगर हम बात करें कॉमर्शियल वर्क, यहाँ से ट्रेड करना, यहाँ से जो भी रॉ मटेरियल है उसको यहाँ से सेंड करना और एक फिनिश प्रोडक्ट के रूप में, फिनिश प्रोडक्ट के रूप में यहाँ से रॉ मटेरियल लेके गए, उस रॉ मटेरियल को अच्छे फिनिशिंग दी, अच्छा फिनिशिंग दिया और उस फिनिश प्रोडक्ट को इंडिया में लेके आए। फिर इनको बाद में लेटर फेज में 50-60 साल बाद में इनको लगता है कि इंडिया के अंदर रेलवे भी होनी चाहिए, क्योंकि रेलवे के थ्रू जो अपना सामान है उसको पहुंचा भी पाएंगे, रॉ मटेरियल को कलेक्ट भी कर पाएंगे। तो 1753 के समय पहली जो रेलवे लाइन है वो बनाई जाती है। तो आप देखिए कि कंपनी का जो पॉलिटिकल एंड कॉमर्शियल वर्क है दोनों को डिफरेंट कर दिया गया कि आपका जो कंपनी का जो काम है कि आप पॉलिटिकल अपना काम कर रहे हो, यहाँ पे यहाँ पे धीरे धीरे जो पावर्स है उनको सब्जुगेट कर रहे हो। इस इसके अलावा ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा एक काम और किया गया है स्टूडेंट्स कि यहाँ पे जितनी भी फॉरेन पावर्स थी, जब ईस्ट इंडिया कंपनी अपना यहाँ पे जो कंक्वेस्ट करने का, अपना यहाँ पे जो कब्जा करने का जो यात्रा है वो स्टार्ट करती है, उससे पहले ही यहाँ पे जितनी भी बाहर की जो पावर्स आई थी, जिसके अंदर पुर्तगाली हैं, डच हैं, और एक जो पावर इनसे लिटिल बिट जो जिसका कन्फ्रंटेशन आपको देखने के लिए मिलता है वो है फ्रेंच।
तो फ्रेंच के साथ में इन सभी पावर्स को इनके द्वारा सब्जुगेट किया गया। और इंडिया के अंदर अगर हम उन जो दूसरी फॉरेन पावर्स है उनके बारे में बात करें तो फ्रेंच का आपको जो इन्फ्लुएंस है वो आपको चंद्रनगर है, जो हमारा जो पुडुचेरी है उस एरिया के अंदर आपको देखने के लिए मिलेगा। पुर्तगाली यहाँ पे लिटिल बिट जो हमारा दीव दमन है, गोवा है, दादर है, नागर हवेली है, इस रीजन के अंदर पुर्तगाली हुआ करते थे। और कम्प्लीटली यहाँ पे जो ईस्ट इंडिया कंपनी है उसी का रूल है वो आपको देखने के लिए मिलेगा कि ईस्ट इंडिया कंपनी ही अपना रूल करेगी पूरे इंडिया के अंदर। चंद्रनगर, पुडुचेरी, कराईकल, ये कुछ माहे, एक माहे आपको इधर केरल के पास देखने के लिए मिलेगा। इस तरीके से यहाँ पे जो हमारा पुडुचेरी के जो अलग अलग पार्ट्स हैं उन पार्ट्स को यहाँ पे फ्रेंच के द्वारा कैप्चर किया जाता है और उनको कम्प्लीटली उस एरिया के अंदर ही सब्जुगेट किया गया, क्योंकि कंपनी के द्वारा फ्रेंच के साथ में भी लड़ाई लड़ी गई है, जिनको कार्नेटिक वॉर के रूप से हम जानते हैं। कार्नेटिक वॉर जो लड़ाइयाँ हैं वो लड़ी गई हैं। तो पहली बात, जो कंपनी का जो राजनीतिक और कॉमर्शियल काम है दोनों को अलग अलग किया गया। इसके लिए अब दोनों ही कामों को जो नियंत्रित करने के लिए, रेगुलेट करने के लिए कोई ना कोई अथॉरिटी होना चाहिए जो कंपनी का जो ये जो काम है इन काम्स को यहाँ पे रेगुलेट करे। तो कंपनी के जो काम्स हैं, जो कॉमर्शियल काम है, जो राजनीतिक काम है, इनको पृथक करने के साथ ही इन्होंने निदेशक मंडल को कंपनी के जो व्यापारिक मामले हैं उनके अधीक्षण की अनुमति तो दे दी, लेकिन राजनीतिक मामलों के प्रबंधन के लिए जो नियंत्रण बोर्ड है, जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल है, उसके नाम से एक नया निकाय यहाँ पे इस्टेब्लिश किया गया। अब आप देखिए कि बोर्ड ऑफ कंट्रोल नाम से एक नया निकाय है वो बनाई गई। पहले कोर्ट ऑफ डायरेक्टर हुआ करते थे। 1773 के एक्ट के अंदर हमें कौन देखने के लिए मिले? Court of director. Court of director के द्वारा ही यहाँ पे जितना भी काम है वो देखा गया था। अब बोर्ड ऑफ कंट्रोल बना दी गई। बोर्ड ऑफ कंट्रोल है वो नई बॉडी है वो यहाँ पे क्रिएट कर दी गई है इस 1784 के पिट्स इंडिया एक्ट के थ्रू। और बोर्ड ऑफ कंट्रोल के द्वारा स्टूडेंट्स क्या किया गया? बोर्ड ऑफ कंट्रोल के द्वारा यहाँ पे जो राजनीतिक काम हैं, जितने भी पॉलिटिकल वर्क हैं, जितने भी पॉलिटिकल वर्क्स हैं उसको रेगुलेट किया जाएगा, उसको नियंत्रित किया जाएगा, उसको रेगुलेट किया जाएगा इस बोर्ड ऑफ कंट्रोल के द्वारा। इस प्रकार से यहाँ पे जो द्वैध शासन की व्यवस्था है उसका प्रारंभ किया गया। डबल गवर्नमेंट है उसको इस्टेब्लिश किया गया। आप देखिए कि कॉमर्शियल वर्क अलग संभालेगा, पॉलिटिकल वर्क्स है जो board of board of directors के द्वारा संभाला जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पे अलग अलग जो द्वैध शासन की व्यवस्था है उसको इस्टेब्लिशमेंट किया गया। तो सेकंड यहाँ पे अलग अलग तरीके से द्वैध शासन है उसको इस्टेब्लिश किया गया इस एक्ट के थ्रू।
इसके अलावा अगर हम बात करें थर्ड इम्पोर्टेंट पॉइंट के बारे में स्टूडेंट, जो नियंत्रण बोर्ड है को यह शक्ति थी, नियंत्रण बोर्ड की अगर हम बात करें कि नियंत्रण बोर्ड को यह शक्ति थी कि जो ब्रिटिश नियंत्रित भारत है, जो भारत का जो भी हिस्सा ब्रिटिश नियंत्रित है, तो बोर्ड ऑफ यहाँ पे जो नियंत्रण बोर्ड है, जो रेगुलेटिंग बोर्ड है, उसको ये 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 यहाँ पे नियंत्रित बोर्ड को यहाँ पे ये पावर दी गई कि भारत का जितना भी हिस्सा ब्रिटिश के आधिपत्य में है, ब्रिटिश के अंडर में है, उस एरिया का जो सैन्य नागरिक है, जिसमें नागरिक है, सैन्य सरकार है और राजस्व की जो गतिविधियाँ हैं उसका अधीक्षण और नियंत्रित किया जाएगा। ये यहाँ पे बताया गया कि जो रिवेन्यू है, रिवेन्यू है, सिविल है और मिलिट्री अफेयर्स है, उनको यहाँ पे नियंत्रित बोर्ड के द्वारा रेगुलेट और कंट्रोल किया जाएगा। तो ये तीन पावर दी द्वैध जो शासन की व्यवस्था है, कॉमर्शियल एंड पॉलिटिकल फंक्शंस को अलग किया गया, दोनों को अलग अलग लोग संभालेंगे। तो आप देखिए कि द्वैध शासन की जो परंपरा है वो की गई। और यहाँ पे जो रिवेन्यू सिविल मिलिट्री का जो नियंत्रण बोर्ड है, जो कंट्रोल बोर्ड है, उसके द्वारा हाथ में पावर दे दी गई। अब ये जो एक्ट है दो तीन चीज़ों के लिए और इम्पोर्टेंट है। जैसे कि हमने देखा था कि जो 1773 का जो एक्ट था, तो 1773 का एक्ट दो तीन चीज़ों के लिए कैसे इम्पोर्टेंट था कि उसमें एक तो फर्स्ट टाइम उसको कंट्रोल किया गया ब्रिटिश को, सेंट्रलाइजेशन की तरफ यहाँ पे जो केंद्रीकरण है, सेंट्रलाइजेशन है, उसके लिए पहला स्टेप था वो 1773 का जो कानून है। और इसके अलावा वहाँ पे जो कंपनी को पहली बार जो प्रशासनिक और राजनीतिक कार्यों की वहाँ पे मान्यता मिली थी कि कंपनी के जितने भी प्रशासनिक जो कार्य हैं, जो एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क हैं, जो पॉलिटिकल वर्क्स हैं, उनको पहली बार जो यहाँ पे जो मान्यता है वो प्रोवाइड की गई ब्रिटिश पार्लियामेंट के द्वारा। तो ये तीन ऐसे बातें हैं जिसके लिए 1773 का एक्ट की जो प्रमुख अलग से विशेषताएं हैं। ऐसे ही आपको 1784 के इस पिट्स इंडिया एक्ट की भी दो तीन विशेषताएं देखने के लिए मिलेंगी। कॉमर्शियल एंड पॉलिटिकल फंक्शन को डिफ्रेंशिएट किया गया, पृथक किया गया। तो आप यहाँ पे ये देखिए कि पहली बार जो कंपनी के अधीन का जो एरिया है, जैसे आप तीसरा नियम जब हम देखते हैं कि जो नियंत्रण बोर्ड है उनके हाथ में ब्रिटिश आधिपत्य का जितना भी भारत है उसका जो रिवेन्यू, सिविल और मिलिट्री है वो उनको कंट्रोल करने के लिए दिया गया। तो आप देखिए कि पहली बार कंपनी के हाथ में जितना भी जो भारत है, जितना भी भारत उसके कंट्रोल में है, उसको ब्रिटिश आधिपत्य का क्षेत्र है वो माना गया कि ये जो ब्रिटिश पोजीशन है यहाँ पे कंपनी के द्वारा इसको अगर कंट्रोल किया गया है, मीन्स यहाँ पे वो ब्रिटिश का ही पार्ट है। तो ब्रिटिश आधिपत्य का क्षेत्र उसको पहली बार कहा गया, आदि आधिपत्य का क्षेत्र कहा गया, ब्रिटिश ब्रिटिश आधिपत्य का।
तो ब्रिटिश आधिपत्य का जो क्षेत्र है कंपनी के रेगुलेटेड एरिया को कहा गया। इसके अलावा स्टूडेंट्स अगर हम बात करें ब्रिटिश सरकार को भारत में, ब्रिटिश जो वहाँ पे गवर्नमेंट है उसको भारत के अंदर कंपनी के जितने भी कार्य हैं, इसके जो प्रशासनिक कार्य हैं, नियंत्रण कार्य हैं, उसका जो कंप्लीट कंट्रोल है वहाँ पे ब्रिटिश गवर्नमेंट को दे दिया गया। तो यहाँ पे ये जो एक्ट है दो चीज़ों के लिए इम्पोर्टेंट है, 1784 का पिट्स इंडिया एक्ट। एक तो पहली बार जो कंपनी के कंट्रोल का एरिया है उसको ब्रिटिश आधिपत्य का क्षेत्र कहा गया। ये कंपनी का जो एरिया है वो ब्रिटिश का है, ब्रिटिश आधिपत्य का है इनडायरेक्टली, ये यहाँ पे पहली बार कहा गया। दूसरा यहाँ पे बताया गया कि जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है उसको हाईएस्ट अथॉरिटी है इस आधिपत्य के क्षेत्र के अंदर कंट्रोल करने की और रेगुलेट करने की, इसको कंट्रोल करने की और रेगुलेट करने की ब्रिटिश अथॉरिटीज़ की हाईएस्ट अथॉरिटी है ब्रिटिश गवर्नमेंट की। तो स्टूडेंट्स ये 1784 का कानून है। इसके अलावा छोटे-छोटे कानून आपको 1793 के समय देखने के लिए मिलेगा। अब आपको यहाँ पे एक बात पता होनी चाहिए कि जो सेवनटीन एटी, 1773 का जो कानून आया, जब 1773 का जो कानून आया और 1784 का कानून आया, इस समय में अगर हम गवर्नर जनरल की बात करें 1773 और 1784, तो दोनों के ही समय में जो गवर्नर जनरल हैं एक ही पर्सन हुआ करते थे। जो बंगाल के जो गवर्नर जनरल हैं उनकी अगर हम बात करें तो एक ही पर्सन है, पर्सन का नाम है Lord William Hastings. Lord William Hastings ही वो पर्सन है, Lord Warren Hastings, sorry student, Lord Warren William गलती से बोल, बोल दिया गया। लॉर्ड वारेन हेस्टिंग्स वो ही पर्सन है, लॉर्ड वारेन हेस्टिंग्स दोनों ही समय यहाँ पे गवर्नर जनरल रहे बंगाल के। आपको धीरे धीरे ये गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बनते हैं। सेवेंटी, जो 1833 का कानून आएगा उसके बाद में उस समय में अलग पर्सन रहेंगे। लॉर्ड वारेन हेस्टिंग्स का ये जो लास्ट ईयर था 1784, इसके बाद में ये चले जाते हैं। उसके बाद में आपको अलग-अलग पर्सनस हैं वो पावर के अंदर देखने के लिए मिलेंगे। तो स्टूडेंट्स ये 1784 का कानून के बारे में था। Thank you students, thank you very much.